Hello students, welcome to my channel DN online academy. आपके साथ आज वीडियो शेयर कर रही हूँ हमें फ़र्स्ट सेमेस्टर का introduction to research in education. ये सत्तर नंबर का question paper है, तीन घंटे की टाइमिंग है, 2021 का question paper है। दस क्वेश्चन है, दस में से कोई भी पाँच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने रहेंगे। पहला क्वेश्चन है, शैक्षिक शोध का क्षेत्र क्या है? बुनियादी शोध किस प्रकार व्यवहारिक शोध से भिन्न है? दूसरा क्वेश्चन है, शिक्षा में शोध के विभिन्न अधिगम क्या हैं? मिश्रित शोध की विशेषताएं लिखिए। शॉर्ट नोट्स लिखने हैं, यानी संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है। अभिधारणा एवं परिकल्पना पर, परिकल्पना परीक्षण में त्रुटि के प्रकार पर। एक उत्तम परिकल्पना का अर्थ, प्रकार एवं विशेषता बताइए। ये क्वेश्चन नंबर फोर है। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आते हैं। प्रतिदर्श को परिभाषित कीजिए। यह किस प्रकार जनसंख्या से भिन्न है? एक उत्तम प्रतिदर्श को विशेषताएं, प्रतिदर्श की विशेषताएं लिखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्रतिदर्श चयन की विभिन्न विधियां कौन सी हैं? असंभाव्य प्रतिदर्श की विभिन्न विधियों का उचित उदाहरणों के साथ वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोध से, शोध में संबंधित साहित्य के पुनर्निरीक्षण के महत्व की विवेचना कीजिए। संबंधित साहित्य के लिए उपयोग में लाए जाने वाले सूचना स्रोतों का वर्णन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित पर टिप्पणी करनी है। अनुसंधान में नैतिकता, शोध के विभिन्न डिजिटल उपकरण। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित पर टिप्पणी करनी है। शोध समस्या की पहचान के विभिन्न स्रोतों की सूची बनाइए। और क्वेश्चन नंबर टेन है, सॉरी क्वेश्चन नंबर नाइन का क्वेश्चन नंबर बी है, गुणात्मक व मात्रात्मक शोध में शोध प्रश्नों का महत्व, इस पर टिप्पणी लिखनी है। क्वेश्चन नंबर टेन, शिक्षा के क्षेत्र में एक शोध समस्या को पहचानिए तथा समस्या अध्ययन के विभिन्न पदों की विवेचना कीजिए। सो स्टूडेंट्स, ये था आज का वीडियो। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगा, आप लोगों के लिए यूज़फुल होगा। लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए, मुझे बताइए आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। पूरी कोशिश करूँगी आपको उस टॉपिक का वीडियो प्रोवाइड कर सकूँ। सो पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, मिलेंगे अगले वीडियो में।